हेलो बच्चों, आइए इस पर सवाल करते हैं जो हमसे ये बोल रहा है कि एक पदार्थ का एक ग्राम तुल्यांक निम्न में से उपस्थित है, मतलब एक ग्राम तुल्यांक यहाँ पे किसका होगा ये आपको यहाँ पे बताना है। अब बच्चों यहाँ पर आप देखो, एक आप सिंपल तरीका ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो। मैंने आपको बताया था कि जो आपके पास ग्राम तुल्यांक होता है तो ग्राम तुल्यांक निकालने के कई फॉर्मूले आपके पास होते हैं बच्चों। एक आपके पास हमारे पास होता है number of mole into N factor, एक आपके पास होता है नॉर्मेलिटी इनटू वॉल्यूम, और एक आपके पास होता है बच्चों हमारे पास भार डिवाइड बाय परमाणु भार। एक आपके पास हमारे पास होता है भार डिवाइड बाय परमाणु भार। तो अब आप क्या लगता है आपको यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला आपके लिए उपयुक्त रहेगा? तो मोल दिख रहा है तो आप मोल वाला यहाँ पे यूज़ कर लो। तो जब हमारे पास मोल होता है आप एन फैक्टर मल्टीप्लाई करते हो। बस ध्यान से देखना बच्चों, जैसे यहाँ पे ओ टू है, ओ पे एन फैक्टर बच्चों आपके पास देखो ओ का ई संयोजकता दो होता है तो ओ के लिए एन फैक्टर दो होगा, लेकिन ओ टू जब आपके पास होगा बच्चों तो वहाँ पे दो ओ हैं, तो दोनों का टू प्लस टू ऐड होगा तो इसका संयोजकता आपके पास मतलब जो इसका एन फैक्टर है वो आपके पास चार हो जाने वाला है। तो ये ध्यान रखना। जैसे यहाँ पे मैं नंबर ऑफ मोल क्या है 0.25 इंटू मैं इसको चार करूँगा तो इसका एक आ गया तो ये आपके इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाता। समझ में आया ना? अगर बाकी इसका भी निकाल सकते हो, यहाँ पे 0.5 है मोल, एन फैक्टर बच्चों ओ टू है तो वो चार ही रहेगा, तो आपके पास दो आता, ये आठ है इसमें भी बच्चों चार रहेगा तो ये बत्तीस आ जाता। तो आई होप आप इसको समझ गए होंगे, बाकी ऑप्शन के साथ आप खुद ही समझ सकते हो। ये बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट होता है बच्चों, ये लगाना आपको आना चाहिए, है ना। जेईई में इसके क्वेश्चन हर साल एक आते ही आते हैं बच्चों, तो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। Thank you.